मैं इस अफसर पर आप सभी को इस बात के लिए और अपने दिवाग के सभी अजितारियों और कमचारियों को इस बात के लिए साधवाद देता हूँ कि ये पैटिहासी के शन है हम लोग के लिए कि हमारे जो रिसर्च के से जुड़े हुए छात्र हैं सिख्षक हैं और समाज के बुद्धी जीवी उनके सामने कोई कछनाई नहों भासाई छत्र में उर्दू से लेकर के हिंदी तमाम चीज की किताबें यहां रहेंगी विचारक बापू से लेकर के तमाम समाजवादी सिंतकों की किताबें यहां रहेंगी जो आपने सुना और आप इस कुस्त काले में अध्यन कर एटिहासी कुस्तकों का इस देश में अमन भालो नफरत जाए नफरत भागे महबबत आए इसमें सभी लोग करमेदास से लगेंगे यह मैं आसा करता हूँ आप सभी लोग जानते हैं बिहार का अपने आप में जो विरासत है वो इस देश नहीं दुनिया में एक अलग पहचान रखती है आपको मालूम होगा कि सुन्द की खोज इसी बिहार के धर्ती से हुए और इसी मगद देश से हुए और आजबट भी इसी मगद के थे अगर सुन की खोज नहोती तो दुनिया को गनित का अग्यान नहीं होता जब दुनिया में तहीं प्रसासन नाम की कोई ची न थी हजारों सांद पहले तो दुनिया को प्रसासन सिखाने का ये धर्ती भी मगद और बिहार ही है जान की भूमी भी इस महाप इसे मगद को कही गई है दुनिया के देशों में जब चन किताबों का अध्यन होता था जैरेतर देशों में धार्मिक किताबों का वी अध्यन होता था हमारे बिहार और नावंदा विश्विद्याले में 11 विश्यों की सम्मूनत परहाई होती थी जिसमें जोतिष विज्ञान गनित विज्ञानादी की भी परहाई होती थी विचार भी परहे जाते थे और आपको मालूम है याद ताजा कर रहा हूँ वेंसांग और भायान का नाम इत्यास में अमिठ है, जो हमारे देश में और राज बिहार में नगंदा विश्पिद्यालाय मातर अध्यन किये और बुद्य के विचार को इस दुनिया में फैलने का अवसर मिला, दुनिया के सो देशों में बुद्य के विचार चल रहे